हेलो गाइज, मैं हूं दीपक पंजवानी, jc academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि IBPS SO का जो नोटिफिकेशन है वो आ चुका है। अब हमें उस एग्जाम की प्रिपरेशन करना है, उसके प्रीलिम्स के एग्जाम की प्रिपरेशन करना है। तो आज का ये जो वीडियो है हमारा वो डेडिकेटेड होने वाला है रीजनिंग के सिलेबस के ऊपर। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रीजनिंग का क्या सिलेबस है फॉर IBPS SO exam. इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा क्या प्रीवियस ईयर ट्रेंड रहा है रीजनिंग के क्वेश्चंस का, यानी कौन से चैप्टर्स में से कितने क्वेश्चंस आते हैं, क्या ट्रेंड रहा है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपने ये वीडियो देख लिया तो आपको पता चल जाएगा कि रीजनिंग का क्या रोल है एग्जाम में और कितना आपको पढ़ना है। इसके अलावा मेरी दो वीडियोस और भी आई हैं जिसमें मैंने मैथ्स और इंग्लिश दोनों का सिलेबस काफी डिटेल में डिस्कस किया है, कहां से टॉपिक्स पूछे गए हैं ये भी मैंने उसमें डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाके देख लें। उन वीडियोस का मैंने प्लेलिस्ट का जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखा है, तो अगर आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाके वो वीडियोस देख लें। तो चलिए आज के हम हमारे वीडियो को शुरू करते हैं। बिफोर that मैं आपको बोलना चाहूंगा, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो टाइम पर मिल जाए। तो चलिए आज के हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं, जैसे कि मैं हर बार करता हूं कि जो हमारे तीन सेक्शंस इसमें आते हैं, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे एप्टीट्यूड, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो। तो आज का हमारा टॉपिक है रीजनिंग। रीजनिंग में जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं 50, जो मार्क्स होते हैं वो भी 50 होते हैं, यानी हर सवाल एक नंबर का हो गया। हिंदी और इंग्लिश दोनों ही भाषा में आपसे सवाल पूछे जाते हैं। इसके अलावा करने को मिलते हैं आपको 40 मिनट्स फॉर रीजनिंग और सेक्शनल कट ऑफ तो है ही, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद हम बात करें हमारे, अच्छा ये जो थी हमारी पोस्ट थी फॉर HR personnel officer या मार्केटिंग ऑफिसर के लिए, सेम पैटर्न रीजनिंग का मैं सेम पैटर्न बोल रहा हूं फॉर जो हमारा लॉ ऑफिसर है, राजभाषा अधिकारी है, सेम पैटर्न रहता है। इसमें भी 50 क्वेश्चंस आते हैं, 50 मार्क्स के आते हैं, हिंदी इंग्लिश में पूछे जाते हैं और करने को आपको 40 मिनट्स मिलते हैं। यानी हर पोस्ट के लिए रीजनिंग का लेवल और जो पैटर्न है वो सेम है। इसके बाद हम हमारे मेन टॉपिक की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा सिलेबस। सिलेबस को अगर हम जानें तो सबसे पहला टॉपिक सिलेबस में हमारा निकल के आता है वो है सिलोगिज्म। क्या है सिलोगिज्म? बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको आना चाहिए। इसके बाद coded blood relation, data sufficiency, circle sitting arrangement, sitting arrangement पता ही होगा आपको, रीजनिंग का इंपॉर्टेंट टॉपिक है। टेब्यूलेशन, एसर्शन एंड रीजन, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद मैं बात करूं कोडेड इनइक्वालिटी, ये भी एक बढ़िया सा टॉपिक है। इसके बाद ऑर्डर और रैंकिंग में से भी क्वेश्चंस आपके रीजनिंग में से पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। इसके बाद कोडिंग डिकोडिंग एक बढ़िया सा टॉपिक है जो कि फंसाता है स्टूडेंट को एग्जाम में। इसके बाद स्क्वायर सिटिंग अरेंजमेंट, सर्कल हो गया तो स्क्वायर भी आएगा। स्केड्यूलिंग ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से भी सवाल पूछे गए हैं। लॉजिकल रीजनिंग से सवाल आए हैं।
इसके बाद direction sense, coded direction sense easy topic माना जाता है, टफ नहीं होता है, लेकिन ये इसमें से भी सवाल पूछे गए हैं। इसके बाद आता है एनालिटिकल एंड डिसीजन मेकिंग, सवाल आए हैं इसमें से भी, प्रैक्टिस की जरूरत होती है इस टॉपिक में। इसके बाद critical reasoning, puzzle the most important one, जो कि टाइम कंज्यूमिंग होता है अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो। इसके बाद स्टेटमेंट एंड अजम्पशन भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अल्फा न्यूमेरिक सीरीज, जिससे बहुत ज्यादा प्रैक्टिस की नीड होती है इस चैप्टर को करने की, ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इसके बाद course of action, verbal reasoning, input output और स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन, ये सारे चैप्टर्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि देखिए हमें पता है ये हमारा टोटल सिलेबस है, अभी तक जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं इन चैप्टर से ही पूछे गए हैं, ये हमारा प्रॉपर पूरा सिलेबस है। तो हमें ये चैप्टर्स तो प्रिपेयर करने ही करने हैं। अगर हमने ये चैप्टर्स प्रिपेयर कर लिए तो आप ये समझ लीजिए कि ज्यादा से ज्यादा 100% कोई श्योर नहीं होता है, आपका पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। क्वेश्चंस जो पूछे जाएंगे वो इन्हीं चैप्टर्स में से पूछे जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं क्या हमारा प्रीवियस ईयर ट्रेंड रहा है रीजनिंग के क्वेश्चंस का और कौन से चैप्टर्स में से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम अपने 2020 के एनालिसिस की बात करें, उसके पेपर की बात करें कि रीजनिंग के सवाल कहां से आए थे। सबसे पहला chapter puzzle and seating arrangement. Puzzle और सीटिंग अरेंजमेंट में 25 क्वेश्चंस शिफ्ट 1 में पूछे गए थे 2020 में, और शिफ्ट 2 में 20 सवाल 20 क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो यानी बहुत बड़ा और इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे लिए ये। डेटा सफिशिएंसी की बात करें तो 2 सवाल शिफ्ट 1 और 5 सवाल शिफ्ट 2 में इसमें से पूछे गए। इसके बाद सिलोगिज्म की मैं बात करूं तो 5 सवाल शिफ्ट 1, 5 क्वेश्चन शिफ्ट 2, यानी दोनों ही शिफ्ट में सेम क्वेश्चंस पूछे गए। इसके बाद इनपुट आउटपुट में से भी क्वेश्चन आए, 5 इन बोथ the shifts, दोनों ही शिफ्ट्स में 5-5 सवाल आए। इसके बाद मैं बात करूं कोडेड इनइक्वालिटी, 5-5 सवाल फिर से दोनों ही शिफ्ट्स में, ठीक है। इसके बाद देखिए डायरेक्शन सेंस में से पहली शिफ्ट में आए 3 सवाल और दूसरी शिफ्ट में आए 2 सवाल, तो यानी लगभग सेम है और इजी टॉपिक है ये हमारा। ब्लड रिलेशन, खूनी रिश्ते, इसमें आपका शिफ्ट 1 में से 1 सवाल पूछा गया, शिफ्ट 2 में आपके 3 सवाल पूछे गए। तो ये आपके किस चैप्टर्स में से कितने टॉपिक्स आए ये आपको पता चल पा रहा होगा। लॉजिकल रीजनिंग में देखिए यहां बोला जा रहा है शिफ्ट 1 में 3 सवाल आए और शिफ्ट 1 में शायद कोई भी क्वेश्चन नहीं आया, तभी मेंशन नहीं किया गया है मेरे द्वारा। इसके बाद ऑर्डर रैंकिंग की मैं बात करूं तो एक सवाल देखिए आपका आया है शिफ्ट 1 में, बाकी शिफ्ट 2 में इसका कोई इंट्रोडक्शन नहीं रहा। इसके बाद मिसलेनियस कुछ क्वेश्चंस जो आए हैं, मिसलेनियस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं ये पूछे गए तो शिफ्ट 1 में कुछ खास इसका एरिया नहीं मिला, बाकी शिफ्ट 2 की मैं बात करूं तो 5 क्वेश्चंस उसमें भी मिसलेनियस में से आए।
तो ये तो था देखिए हमारे 2020 का एनालिसिस। अब एक साल पर हम एनालिसिस डिपेंड नहीं कर सकते, तो हमें 2019 का भी एनालिसिस करना होगा, जिससे हम अंदाजा लगा पाएंगे कि कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जो आपको बताता है 2019 IBPS SO prelims exam का एनालिसिस। तो चलते हैं इसके एनालिसिस पर। सबसे पहला फिर वही topic, sitting arrangement and puzzles. भाई 20 क्वेश्चंस फिर इसमें से आए हैं और जिनका लेवल था मॉडरेट, टफ नहीं था, लेवल था मॉडरेट, टफ नहीं था। अगर मैं इनइक्वालिटीज की बात करूं, 6 सवाल पूछे गए, मॉडरेट लेवल के थे। सिलोगिज्म की बात करूं, 5 सवाल पूछे गए, इजी लेवल के थे, आपको आना चाहिए सिलोगिज्म, आप देख पा रहे होंगे। मशीन इनपुट आउटपुट, 5 सवाल पूछे गए, इसमें से भी इजी से मॉडरेट थे, बहुत ज्यादा टफ नहीं था मशीन आउटपुट, इजी से मॉडरेट क्वेश्चंस इसमें से पूछे गए। इसके बाद ब्लड रिलेशन की मैं बात करूं, 5 सवाल ब्लड रिलेशन से भी पूछे गए और इजी थे, आना चाहिए, इजी टॉपिक है ये आपको। लॉजिकल रीजनिंग की बात करें तो ये अजम्पशन और कंक्लूजन की बात कर रहे हैं, यहाँ पर 3 सवाल पूछे गए, मॉडरेट लेवल के थे। डायरेक्शन सेंस, what is, ये इजी चैप्टर है, 4 सवाल इसमें से भी आए हैं, इजी टू मॉडरेट, तो मतलब हमारे लिए इंपॉर्टेंट चैप्टर हो गया है तो डायरेक्शन सेंस। इसके बाद मिसलेनियस की मैं बात करूं तो 2 सवाल पूछे गए और मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस थे। तो टोटल हमारे जो 50 सवाल आए, इनका जो एक एवरेज डिफिकल्टी लेवल निकाला गया वो था हमारा मॉडरेट। क्या था? मॉडरेट, यानी टफ नहीं था। रीजनिंग मॉडरेट लेवल का ही आता है बैंकिंग में, बहुत ज्यादा as compare to other exams मैं कहूंगा रीजनिंग बेहतर आता है, लेकिन पिछले सवाल अगर आप एग्जाम्स की बात करोगे IBPS SO के प्रीवियस ईयर पेपर्स की, तो मॉडरेट रहा है, बहुत ज्यादा टफ नहीं आया है। इससे आप लेवल डिसाइड कर सकते हो। तो देखिए ये था हमारा प्रीवियस ईयर ट्रेंड, कौन से टॉपिक्स में से कितना पेपर पूछा गया, कितने सवाल पूछे गए हैं। ये तो देखिए हमारा सिलेबस था, ये तो हमें पढ़ना ही पढ़ना है। कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं इस ट्रेंड से आप समझ पाओगे, तो उन टॉपिक्स पर आप जोर डालोगे। ये नहीं कि बाकी के टॉपिक्स छोड़ दिए, वो आप छोड़ नहीं सकते, इंपॉर्टेंट तो ये सारे हैं। एक आध सवाल आपको किसी ना किसी टॉपिक्स में से पूछ ही लेते हैं, पर आपको जोर उन टॉपिक्स पर देना है। जैसे पजल्स है आपके, उसमें से 20-20 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो उस पर आपको ज्यादा जोर देना है कि वो तो पक्का कर ले, उसके बाद जो बाकी के टॉपिक्स रह गए उन्हें हमें करना है। यानी प्रायोरिटी हम उन्हें देंगे जिसमें से ज्यादा पेपर आ रहा है, बाकी को भी प्रायोरिटी देंगे लेकिन उससे कम। ऐसा नहीं कि प्रायोरिटी दे ही ना, प्रायोरिटी देनी है लेकिन उससे कम, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा सिलेबस, हमारा एनालिसिस, जो हमारा पैटर्न था एग्जाम का हमने वो भी डिस्कस कर लिया। थोड़ा मॉक टेस्ट पर बात कर लेते हैं। मॉक टेस्ट हर एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है। अगर आपने अभी तक किसी भी मॉक टेस्ट को नहीं लगाया है तो ये आपके लिए प्रॉब्लम खड़ी करेगा एग्जाम में। अगर आप मॉक टेस्ट की प्रिपरेशन करते हैं, मॉक टेस्ट से प्रिपरेशन करते हैं, तो आपको एग्जाम में एक अच्छी एज मिल जाती है। आपने अगर कोई टेस्ट सीरीज परचेज करके रखी है, that's very nice, लेकिन मैं आपको बोलूंगा आप jc academy की भी टेस्ट सीरीज लें, इसमें बहुत सारे मॉक टेस्ट आते हैं, बहुत ज्यादा तादाद में मॉक टेस्ट हैं। 365 का मिल जाता है आपको 1 ईयर के लिए, वाइल 199 का मिल जाता है आपको 6 मंथ्स के लिए।
तो ये सारी चीजें jc academy के मॉक टेस्ट में आपको मिलेंगी। बहुत सारे मॉक टेस्ट है, मैं आपको दिखा देता हूं एक बार। जैसे IBPS SO के आप देख लीजिए, अगर आप इसको परचेज करते हैं तो आपको 10 पेड मॉक टेस्ट मिलेंगे इसमें। इसके बाद सेक्शनल देख लीजिए आप, 91 आपको मिल रहे हैं। तो बहुत सारे हैं। मैं तो कहूंगा आप एक कोई भी स्टूडेंट ना ले, दो लोग मिलके ले लें, जिससे दोनों ही इसको यूज कर पाएंगे। इसके बाद आप ये देखिए सेक्शनल छोटे छोटे मॉक टेस्ट मिलते रहते हैं, इंग्लिश हो चाहे मैथ्स हो, तो आप वो भी सारे कंटिन्यू करके इसमें लगा सकते हैं और जो कि आपकी प्रिपरेशन है उसमें आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा ये इन मॉक टेस्ट की सीरीज के लिए। इसके अलावा मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए कुछ लिंक्स डाल रहा हूं, जिसमें एक मॉक टेस्ट की मैं लिंक रखूंगा, कुछ सेक्शनल टेस्ट की लिंक रखूंगा, जिसमें क्विजेज वगैरह की आप जाकर के प्रैक्टिस कर सकें और जो हमारा मॉक टेस्ट है उसके लेवल को जान सके कि वो आपके लिए यूजफुल है कि नहीं है। तो मिलता हूं मैं आपको अगले वीडियो में। इसमें मैं वीडियो में आपको टोटल reasoning का सिलेबस हमने डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे मिलता हूं। तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you, bye bye, have a nice day.